ये सरीर क्यों मिला है? ये मानव का सरीर भगवान ने क्यों दिया? ये सुन्दर बातें भगवान रिशब देव जी ने समझाई सारी पुत्रों को बदेश किया नव योगे शुर हो गए और भगवत चिंतन करने गंडगी के तड़ पर चले गए भगवान रिशब देव जी के बड़े पुत्र हैं गंडगी नदी नेपाल में हैं बरतमान में गंडगी के किनारे वो भजन कर रहे थे नारायन श्रीमन नारण का जाप श्री भरत जी कर रहे थे अच्छा नदी के किनारे उनका मन किस में लगा था? जोर से भगवान में किस में मन लगा? परंतू एक म्रग का बच्चा पानी में बहता जा रहा था भरत जी ने उस म्रग के बच्चे को बचा कर अपनी कुटिया पर ले आए अच्छा किसी की जान बचा लेना प्राणों की रक्षा करना ये बुरा तो नहीं था? सही काम था भरत जी ने सही काम किया उस बच्चे को म्रग के बच्चे को जो पानी में बह रहा था उठा कर कुटिया पर ले आए किसी की जान बचाना बुरा नहीं है पर किसी से प्यार कर लेना आसक तो हो जाना उस पर ये गलत है भारत जी उस म्रग को बचा कर ले आए पर उसको अपने पास रख के कहने लगे अब तो म्रग मेरा है उसको चराएं, उसको खिलाएं, नहलाएं अब जो भजन में समय जाता था वो समय जाने लगा म्रग में भगवान के भजन में बहुत चीजें बाधा बनती है हक्त को चाहिए साधक को चाहिए कि मन कहीं न लगाए जहां जहां मन लगेगा वहां वहां आपका समय बटेगा इसलिए मन ज्यादा कहीं न लगे आप लोग कुट्टा पाल लेते हो अब दिन भर आप कुट्टे कोई खिलाते हो मन भरत जी का म्रग में लगा और जब म्रत्यू का समय आया तो भरत जी के सामने म्रग आया और वो म्रग को देखते देखते मर गए यमराजी ने कहा आप म्रग का दर्शन करते करते मरे हैं आप म्रग का चिंतन करते करते आये हैं इसलिए आपको म्रग की यौनी में जाना पड़ेगा अंतेयामती सागती आपको पता है कितना बड़ा प्रभाव पड़ता है आपका कितना नुकसान होता है आपको लगता है क्या फर्क पड़ता है फर्क पड़ता है मेरी मा मैया सुन रही हो मा के सो गही सुनो हमारा मन कहा है इससे फर्क पड़ता है के नहीं अच्छे एक बाद बताओ आपका ध्यान किसी एक काम में हो कहीं एक जगह हो फिर आपको दूसरा काम दे दिया जाए तो आप दूसरा काम करना पाएंगे अच्छे से क्योंकि एक काम में आपका पूरा दिमाग है यदि घर में आप किसी एक काम में लगे हैं और दूसरा काम भी आ जाए तो आप कैसे कर पाएंगे हाँ या ना कई बार ऐसा होता है, आप लोग 2-3 काम ले तो लेते हैं पर 2-3 काम लेने से आप एक भी नहीं कर पाते हैं इसलिए सास्त्र कहते हैं, संत्र कहते हैं, पहले एक को पूरा कर लो फिर दूसरा करना फिर एक एक करते चलो निप्टाते चलो एक साथ सब कुछ करोगे तो ना काम बनेगा आया ना एक साधे सबसद है तो भगवान में मन लगा लो और परिवार में मन ना लगाओ जब मरना तो बड़ी साबधानी से भारत जी ने गलती क्या करी म्रग में दिल लगाया और म्रग का चिंतन करते मरे तुन्हें म्रग बनके आना पड़ा अच्छा कुछ लोग कहते हैं जी उनर जनम तो नहीं होता अच्छा बताओ अगला जनम होता है या नहीं अगला पिछला आपसे सवाल कर रहा हूं आपका पिछला जनम था के नहीं नहीं पता क्या थे आप पिछले जनम में अगले जनम में क्या बनोगे मनुष्य ही बनोगे कि खुत्ता विल्ली बन सकते हो क्या हो आप अगले जनम में क्या बनते हैं क्या बनते हैं बताओ एक सजन बोले नहीं महराज हम तो मनुष्य हैं तो मनुष्य ही बनेंगे अगले जनम में ना जरूरी नहीं है कि आप इस जनम में मनुष्य हैं तो अगले जनम में मनुष्य बने आप कुत्ता भी बन सकते हैं बिल्ली भी बन सकते हैं चीटी भी बन सकते हैं 84 लाख यौनियों में आप कहीं भी जा सकते हैं कैसे जाएंगे करमों के अनुसार हैं आपके कर्मताइं करते हैं कि आपको किस यौनियों में डाला जाए जो अपराधी होगा वो जेल जाएगा सारे लोग जेल थोड़ी जाएंगे जेल वही जाएगा जो अपराधी होगा उसी तरह कुत्ता बिल्ली की यौनि में नाली के कीड़े की यौनि में वही जाएगा जो पापी होगा पाप ही आपका पतन करता है और जो कहते हैं नर्क, नर्क क्या है? तुम नाली का कीडा बन जाओगे तो नर्क ही तो है तुम कुत्ता बन जाओगे तो नर्क ही तो है तुम सुवर बन जाओगे तो नर्क ही तो है अरे मनुष्य हो तो अगले जनम में देवता बनो तब तो प्रमोशन है और अगले जनम में नाली का कीड़ा बन गए तो ये प्रमोशन नहीं हुआ आपका आगे की तरफ दिन प्रती दिन आपका पुन्य बढ़ना चाहिए और आपका यस कीरती आगे की तरफ जाए आप मोक्ष की ओर जाएं भगवत प्रेम की ओर बढ़ें मानव का शरीर 84 लाख शरीरों के बाद मिलता है मनुष्य का शरीर 84 लाख शरीर के बाद मिलता है अच्छा देखो आज आपको व्रंदावन मिला आज आपको मानव शरीर मिला भगवान की कथा मिली अगले जनम में क्या ये सब संभव है यदि पुन्यात्मा हो तो संभव है और पापात्मा हो तो फिर आप कहीं भी जा सकते हो एक उदारण से समझो मैया पंचायती मैया सुनो मिरी माँ सुनो बिहारी जी के गले में सौने का हार है माना की बिहारी जी के गले में सौने का जोर से बिहारी जी के गले में सौने का हार है धन्य है वो सौना जो विहारी जी के गले से लिपटा हुआ है धन्य है वो हार जो विहारी जी के गले से लिपटा हुआ है पर क्या हुआ कि उस सौने को उस हार को पुजारी जी ने बैच दिया दे दिया किसी को फिर सौनार क्या करेगा वो हार जब पुराना होगा तूट जाएगा जरजर हो जाएगा तो उसे को देनी पड़ेगा तो फिर वो भट्टी में डलेगा कहां डलेगा वो सौना भट्टी में डलेगा और उस सौने का एक नया आभूशन तयार होगा बोलो हाँ और अब जो नया आभूशन तयार होगा वो सोरूम में जाके रखा जाएगा वो सोरूम में जाके रखा जाएगा और वहाँ उस सोरूम से चाहे तो कोई भग्त खरीद कर विहारी जी तक पहुँचा दे या कोई वैश्या ले जाकर के या कोई भोगी जाकर के कल तक भाग साली था कि भगवान से लिप्टा था आज जाके वाश्या के गले में है तो बताओ उसका प्रमोशन हुआ क्या? क्या हो गया? रिमोशन हो गया? प्रमोशन हुआ? बस यही हम जीवों की बाते हैं कि आज हम मानव शरीर पाकर प्रभू के चर्णों में बैठे हैं जब यह सरीर पूरा होगा पता नहीं अगले जनम में हम कहा होंगे? किस हाल में होंगे? इसलिए समस्दारी इसलिए समस्दारी इसमें नहीं है कि आप बार बार जनम लो बार बार मर जाओ समस्दारी इसमें है कि ये जो हमारा शरीर है अब ये अंतिम होना चाहिए आप फिर से जनम लेंगे तो क्या भरोसा कि आप फिर ऐसा सत्संग पाएंगे धाम पाएंगे भगवान की भक्ती पाएंगे पता नहीं कल को कैसी संगती मिलती है इसलिए समझदार वो है जो इस मानव के शरीर को पाकर फिर किसी शरीर में न जाए वो भगवान धाम पहुंचकर मोक्ष काधिकारी बने